हेलो दोस्तों, आप सभी को गुलाब जामुन जैसी मीठी मीठी नमस्कार और उसी के साथ आप लोगों का स्वागत है मार्केट के पैचअप या ब्रेकअप शो में। आज के दिन आप लोगों को पूरा का पूरा मजा आ चुका होगा, वो कैसे वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले कल के दिन दो आईपीओ की होने वाली लिस्टिंग। अगर कुछ और आईपीओ की भी लिस्टिंग होती हुई, जैसा कि सुबह के टाइम पर ही पता लगता है कि किस आईपीओ की फिर से डेट चेंज होगी और वो उस दिन ओपन हो रहा है, तो वो मैं आप लोगों को लिस्टिंग स्ट्रेटेजी शॉर्ट के फॉर्म में डाल दूंगा। लेकिन अभी के लिए जो दो आईपीओ कल के दिन लिस्ट हो रहे हैं वो होने वाले cellecor gadgets और उसी के साथ साथ Yatra Online. तो वहां पर क्या रह सकती है मेरी personal listing strategy for education purpose, उसे डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ कल के दिन होने वाली है monthly expiry, यानी कि monthly expiry, मोटा मुनाफा या फिर बड़ा ड्रामा, डिटेल में स्टडी करने की कोशिश करेंगे। तो अभी से इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर हम आज के दिन का एफ आई ए और डी आई डाटा चेकआउट करें तो एफ आई ए ने तीन सौ चौवन करोड़ की सेलिंग करी है, वहीं पर डी आई ने तीन सौ छियासी करोड़ की बाइंग करी है। नेट में फिगर फ्लैट्स है, बट पॉजिटिव बात ये होने वाली है कि एफ आई ए की सेलिंग काफी ज्यादा कंट्रोल में आ रही है धीरे धीरे। क्या वो कंट्रोल में रहते हुए पॉजिटिव में आती है या फिर से उनकी हैवी सेलिंग देखने को मिलती है, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा मार्केट के लिए भी हमारे लिए भी। अब अगर हम आगे बात करते हैं आईपीओ की, सबसे पहले अगर हम cellecor gadget ipo की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये एस एम ई ipo है जहां पर एक अच्छा मुनाफा होने की उम्मीद है। अगर मैं इसमें अपनी लिस्टिंग स्ट्रेटेजी की बात करूं, पर्सनली मुझे ये ipo अलॉट नहीं हुआ है, लेकिन अगर मेरे पास ये ipo होता तो जैसा कि मेरी हर एस एम ई ipo में लिस्टिंग स्ट्रेटेजी सेम रहती है कि जैसे वो ipo लिस्ट होता है वहां पर मैं उसे इमीडिएटली एग्जिट करने का प्रोग्राम करने की कोशिश करता हूं, because generally हमें एस एम ई आईपीओ में सर्किट्स देखने को मिल जाते हैं। अपर सर्किट लगेगा फिर तो दिक्कत नहीं होने वाली है, लेकिन अगर बाय चांस लोअर सर्किट लगा, जब तक वो सर्किट खुलेगा नहीं तब तक एग्जिट होएगा नहीं, तो उस चीज से बचने के लिए मैं इसको इमीडिएट एग्जिट करने की कोशिश करता हूं और पूरा का पूरा ही लोट हमें एग्जिट करना पड़ेगा, because हम पार्शियली इन एस एम ई आईपीओ को एग्जिट नहीं कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ अगर मैं Yatra Online ipo की बात करूं तो इस ipo को ना तो मैंने अप्लाई किया था, अगर अप्लाई ही नहीं करूंगा तो मिलेगा ही नहीं। लेकिन अगर मैं इसमें लिस्टिंग स्ट्रेटेजी की बात करूं, अगर मेरे पास ये होता तो यहाँ पर दो सिनेरियो बनते हैं। देखो, पहला सिनेरियो तो ये होता है कि जब प्रॉफिट में खुल गया हल्के फुल्के, तो वहां पर सिंपल सी बात, अगर ऐसा होता है तो मैं वहां पर इसे इमीडिएट एग्जिट करने की कोशिश करता। हो ऐसे भी सकता है कि साई सिल्क ipo जैसे खुला, उसके बाद ऊपर की साइड अच्छा मूव दे चुका था, क्या ये नहीं दे सकता? दे सकता है, लेकिन वहां पर इमीडिएट हमको नहीं पता होता, क्योंकि वहां पर हमारे पास कोई भी टेक्निकल नहीं होते, तो हम किसी भी ipo को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं टेक्निकल बेसिस पर कि कहाँ जाएगा। और यहाँ पर हमें डाउट आ जाए कि जब हम ही फिफ्टी फिफ्टी चांस में है कि हो सकता है ऊपर को भी चला जाए, हो सकता है नीचे को भी आ जाए, एक जो प्रोबेबिलिटी होती है कि एट्टी ट्वेंटी की नहीं होने वाली है, वहां पर फिफ्टी फिफ्टी की रहने वाली है, तो वहां पर मैं बाकी कोई भी काम नहीं करना पसंद करता, तो वहां पर इसे इमीडिएटली एग्जिट करने की कोशिश करता। सेकंड सिनेरियो जो निकल के आता है कि ipo अगर डिस्काउंट में खुल जाता है, तो वहां पर मेरी सिंपल सी स्ट्रेटेजी होती है कि मेरा फर्स्ट लॉस ही मैक्सिमम लॉस होने वाला है।
ज्यादा से ज्यादा मैं इसे आधे परसेंट या मैक्सिमम एक परसेंट के स्टॉप लॉस के साथ ट्रेल करने की कोशिश करता ताकि मेरा स्टॉप लॉस मिनिमाइज हो सके अगर ये ऊपर की साइड को आता है तो। I know मैंने कुछ ज्यादा ही डिटेल में बताया, एक बार दोबारा से देख लीजिएगा, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। लेकिन दोनों ही आईपीओ में ये मेरी पर्सनल लिस्टिंग स्ट्रेटेजी होती अगर ये आईपीओ मेरे पास होते। आप लोगों को क्या ये आईपीओ मिले हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो को मेंटेन करते हुए कोई भी एक्शन लेने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट कर लीजिएगा। अब अगर मैं हमारी निफ्टी की बात करूं तो उससे पहले आप लोगों को म्यूचुअल फंड में या इंश्योरेंस सेगमेंट में कोई भी हेल्प चाहिए हो या आपकी कोई भी क्वेरी हो या फिर आपको कुछ भी ओपन करवाना हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे कंटेक्ट कर सकते हैं, आपकी क्वेरी को जल्दी से जल्दी सोल्व करने की कोशिश की जाएगी। और उसी के साथ साथ आप लोग हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप direct market love affair search करके वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर हम निफ्टी की बात करते हैं तो हमारी सिंपल सी कल के दिन बात हुई थी कि ये हमारे पास सपोर्ट रेंज निकल कर आती है और हमारे पास रेजिस्टेंस निकल कर आता है। ये जब तक मार्केट इन दोनों एरियाज में से किसी एक के पास नहीं आती मैं कोई भी काम नहीं करूंगा। मैंने यहाँ पर काम करने से स्पेशली कल के दिन मना कर दिया था। अब आप देख लो मार्केट आती है, अगर हमें यहाँ पर भी एंट्री कर ली है बाय चांस तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो चुका है, तीस पॉइंट का हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। लेकिन जो जो इसकी फिफ्टी की मूविंग एवरेज थी, हमारी कंटिन्यूसली दो तीन दिनों से बात हो रही है कि नाइनटीन थाउजेंड फाइव फिफ्टी हमारे पास फिफ्टी की मूविंग एवरेज होने वाली है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा, वॉच आउट करना। अब बिल्कुल एग्जैक्ट अपनी सपोर्ट से निकली और वहां से हमें प्यारी मूव देता हुआ सीधा लेके आ चुका था और ये ही वो लेवल था जहां पर आकर मार्केट क्लोज हो चुकी थी और जहां पर इसने क्लोजिंग टाइम पे हल्का फुल्का रेजिस्टेंस फेस किया। अब अगर हम बात करते हैं, हमें यहाँ से एक अच्छी मूव मिली है, हमारा काम हो चुका है। लेकिन अब अगर हम कल के लिए मार्केट की बात करते हैं, क्योंकि कल के दिन होने वाली है Monthly EXPIRY निफ्टी की भी और बैंक निफ्टी की भी। बैंक निफ्टी में जो Monthly EXPIRY होती है, आज के दिन बैंक निफ्टी की एक्सपायरी होनी थी, लेकिन मंथली एक्सपायरी जब भी होगी तो वहां पर बैंक निफ्टी की एक्सपायरी वेडनेसडे की जगह पे थर्सडे को होने वाली है। इस पॉइंट को हमेशा आगे से याद रखिएगा। अब अगर हम बात कर लेते हैं ऑप्शन चेन की, अगर आप देखोगे ऊपर की साइड हमें ठीक ठाक कॉल सेलिंग देखने को मिल रही है, सिमिलरली नीचे की साइड हमें पुट सेलिंग भी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। मतलब कि डाटा में अभी तक कोई भी खास चेंजेस हमें देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि आज के दिन हमें nineteen thousand six hundred six fifty पर अच्छी खासी और सेवन हंड्रेड पर भी कॉल सेलिंग देखने को मिल रही थी, जहां पर हमें अनबाउंडिंग होते हुए देखने को मिल चुकी है। अब अगर हम कल के लिए बात करते हैं तो नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड हमारे पास इमीडिएट रेजिस्टेंस बना हुआ है, जहां पर अच्छे खासे कॉन्ट्रैक्ट बैठे हैं। सपोर्ट की बात करते हैं तो लेवल्स के बेस पर तो हमारे पास सबसे मेजर सपोर्ट निकल कर आती है नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की, जहां पर सबसे ज्यादा पुट सेलर हमें देखने को मिल रहे हैं। और उसी के साथ साथ अब अगर हम बात करते हैं टेक्निकल बेसिस पर तो यही है हमारा रेजिस्टेंस। अगर मार्केट खुलती है और इसके ऊपर जाती है, देखो इसके ऊपर जाएगी और पंद्रह मिनट इंपॉर्टेंट होगा सस्टेन करना, अगर सस्टेन करती है तब हमें ऊपर की साइड के लेवल देखने को मिलेंगे। और सिमिलरली नाइनटीन थाउजेंड फाइव फिफ्टी से सिक्स हंड्रेड की रेंज, इनफैक्ट फाइव फिफ्टी का ही लेवल आप बोलिएगा, फाइव फिफ्टी का लेवल ही हमारे पास इंपॉर्टेंट होने वाला है। लेकिन कल के दिन होने वाली है एक्सपायरी, पर्सनली मैं कल की एक्सपायरी में काम करने की कोशिश नहीं करूंगा, because अगर मुझे काम करना हुआ तो मैं नेक्स्ट एक्सपायरी में काम कर सकता हूँ। अगर मैं ऑप्शन सेलिंग की बात करूँ, कल का दिन हो सकता है फर्स्ट हाफ में हमें ऑप्शन सेलिंग में प्रीमियम ईटिंग डे रह जाए, लेकिन मैं वहां पर काम करने की कोशिश नहीं करूंगा कल के दिन ऑप्शन सेलिंग में, because कल का दिन एक ऐसा दिन है, मंथली एक्सपायरी है और बाय चांस अगर वॉयलेंट मूव आया जिसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्योंकि मंथली एक्सपायरी के दिन हमें काफी बार बड़ा ड्रामा देखने को मिल जाता है, तो वहां पर उस रिस्क फैक्टर को देखते हुए मैं कल के दिन ऑप्शन सेलिंग में काम करने की कोशिश नहीं करूंगा। बट अगर ऑप्शन बाइंग में किसी साइड कॉल सेलर या पुट सेलर ट्रैप होते हुए देखने को मिले तो वहां पर मैं आप लोगों को Telegram चैनल पर अपडेट कर दूंगा। अगर वहां पर ट्रैप होते हुए देखने को मिले तभी मैं वहां पर जाकर काफी कम क्वांटिटी में कल की एक्सपायरी में काम करूंगा, because वहां पर रिस्क ज्यादा हो जाता है, कहीं प्रीमियम पूरा का पूरा जीरो ना हो जाए, तो उस पॉइंट को हमें समझना पड़ेगा। बट अदरवाइज अगर मुझे काम करना हो तो मैं नेक्स्ट वीकली एक्सपायरी में एज पर my rules वैसे ही काम करने की कोशिश करूंगा। लेकिन जितनी भी चीजें आप लोगों के साथ डिस्कस की गई हैं वो सिर्फ एजुकेशन, लर्निंग और केस स्टडी पर्सपेक्टिव हुई है, जहां पर किसी भी तरीके की कोई भी इन्वेस्टमेंट टिप या एडवाइस नहीं दी गई है। फिर भी अगर आप लोगों को कोई भी इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करनी है तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर लीजिएगा। तो देवी और सज्जनों, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।